इनौर्गिनिक केमिस्ट्री पढ़ने का आज आपको सबसे इफेक्टिव तरीका बताने वाला हूँ इनौर्गिनिक को केमिस्ट्री का सबसे दर्द देने वाला पार्ट सम juja जाता है क्योंकि इसमें रट रट के आखे सूच जाती है, दिमाग सुन हो जाता है तो इस technique का नाम है DNC technique, D is for differentiate, आपके लिए अच्छी खबर ये है कि inorganic chemistry पूरी रटने वाली नहीं होते, inorganic को दो पार्ट में बाट ले, पहले पार्ट में predictable, chemical, bonding, metallurgy, coordination, compounds जो समझने के chapters हैं, और दूसरे पार्ट में blocks और salt analysis जो याद करने वाले subject हैं, तो दोनों को अलग- strategy से पढ़ें, mindset एक में याद करने का और दूसरे में समझने का रखें, N is for notes, जो जितनी बार notes revise कर लेगा inorganic chemistry में, उसके उतने ही अच्छे number आएंगे, जादा बार notes पढ़ते जाओ, जादा अपने number बढ़ाते जाओ, C is for confidence, inorganic chemistry confidence based subject है, आपको अगर confidence है कि हाँ मिरको समझ में आ रहा है, मिरको याद में हो रहा है, तो inorganic में number आएंगे